नमस्ते। ये वीडियो में बच्चों में और बुजुर्ग लोग में Eustachian tube का क्या डिफरेंस है ये देखेंगे। पहले Eustachian tube के बारे में छोटा इंट्रोडक्शन। कान का स्ट्रक्चर में ये जो बीच बीच का भाग है, मिडिल ईयर, ये नॉर्मल अच्छा सा काम करने के लिए इधर हवा ज़रूरत है। ये हवा जो है नाक से आके नाक के पीछे ऐसा एक छोटा सा ओपनिंग है, इधर से ये ट्यूब के जरिए सीधा कान पहुंचता है। तो ये ट्यूब जो है जो नाक और कान कनेक्ट करता है, यही है Eustachian tube. तो ये Eustachian tube का तीन काम है, फंक्शंस है। एक है हवा कान पहुंचाने के लिए वेंटिलेशन, दो है अगर जो कान नाक के पीछे कुछ भी साउंड ज़्यादा है, वायरस इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, एलर्जी कुछ भी है, तो वो कान, आ, कान को प्रोटेक्ट करेगा ताकि ये, ये इन्फेक्शन जो भी है ये रास्ता जाके कान ना पहुंचे। तो सेकेंड फंक्शन हुआ प्रोटेक्शन। थर्ड काम ये है कि अगर जो कान के अंदर इन्फेक्शन आके कुछ पानी और पस कुछ जम गया तो कान का ये ट्यूब के रास्ता वो ड्रेन होके बाहर जा सकता है, अगर जो ट्यूब ठीक से काम किया तो। तो वो हुआ थर्ड फंक्शन, मतलब ड्रेनेज। तो ये ट्यूब जो है हर टाइम खुला नहीं रहता, हर टाइम बंद नहीं रहता, वो खुल के बंद होके ऐसा ओपनिंग क्लोजिंग खुल के बंद होता है। कब खुलता है? जब भी हम थूक निगलते हैं, सलाइवा सॉलो करते हैं, तब वो खुलेगा, मतलब सॉलोइंग टाइम में खुलेगा। एक आदमी, नॉर्मल आदमी एक दिन में 800 बार सॉलो करेगा तो 800 बार ये खुलेगा एवरेज। अभी देखेंगे मेन टॉपिक जो है कि बच्चों में एडल्ट में क्या डिफरेंस है। एडल्ट में, बड़े बुजुर्ग लोग में ये ट्यूब जो है लेंथ ज़्यादा है और इसका ल्यूमन का साइज कम है और ट्यूब स्ट्रांग है, रिजिड है और इसका एंगुलेशन 45 है। ये चार पॉइंट के वजह से जल्दी से नाक के पीछे से इन्फेक्शन कुछ भी जो भी प्रॉब्लमेटिक है वो कान में नहीं पहुंचेगा। अभी बच्चों में देखते हैं, बच्चों में जो है उसका लेंथ कम है और इसका ओपनिंग ज़्यादा है और ये ट्यूब इलास्टिक है, फ्लॉपी है, रिजिड स्ट्रांग नहीं है और एंगुलेशन सिर्फ 10 डिग्री से। तो मैंने क्या बताया था, Eustachian tube कब खुलेगा? जब भी सोलो करेंगे, थूक निगलेंगे, पिएंगे तो ही खुलेगा। तो बच्चों में छोटा है, विड्थ ज़्यादा है और एंगुलेशन कम है, सोलो करेंगे, दूध जब भी लेते हैं तो सपोज सर और जिस्म सेम पोजीशन स्ट्रेट में रहेंगे तो दूध स्ट्रेट कान के अंदर पहुंचने का पॉसिबिलिटी ज़्यादा है।
और भी दो तीन डिफरेंस बताऊंगा कि ये कान के पीछे ये जो Eustachian tube का ओपनिंग है, ये बच्चों में राउंड होता है और बुजुर्ग लोग में ओब्लिक होता है। और बच ये ट्यूब का सराउंडिंग चारों साइड में फैट रहेगा। ये फैट बच्चों में कम रहता है और बुजुर्ग लोग में ज़्यादा रहता है। और ए, और एक डिफरेंस, और इसमें जो ग्लैंड्स है बच्चों में कम है और बुजुर्ग लोग में ज़्यादा है। तो तकरीबन मैंने चार नहीं तो पांच डिफरेंस बताया। तो ये बच्चों में इतना डिफरेंस है, इसलिए कान में इन्फेक्शन जल्दी पहुंच के मिडिल ईयर इन्फेक्शन का चांसेस ज़्यादा है, मतलब otitis media का चांसेस ज़्यादा है। तो ये प्रिवेंट करने के लिए जब भी ब्रेस्ट फीडिंग देते हैं, बच्चे का सिर ऊपर होना चाहिए, बॉडी और आंख सेम लेवल में। माँ लेट के फीड नहीं करना चाहिए, मैं माँ बैठना चाहिए, बैठ के फीड करना है ताकि बच्चे का सिर ऊपर हो। तो ऐसा है तो सीधा सॉलो करने के टाइम में, दूध सॉलो करने के टाइम में नाक में नहीं पहुंचेगा, दूध नहीं पहुंचेगा। एक दूसरा है, फीड करने के बाद शोल्डर में डाल के पी, पीछ में थोड़ा टैप करना है ताकि बर्बिंग साउंड आए। वो आने के बाद ही बच्चे को लिटाना सोने के लिए। तो ये मेन फीडिंग प्रॉब्लम होता है रात के टाइम में, क्योंकि वो माँ भी नींद में रहती है, तो ऐसा लिटा के ही फीडिंग करने का चांसेस है। ऐसा करेंगे तो बच्चे को कान का प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि इतना डिफरेंस है एडल्ट बच्चे का Eustachian tube में, इसलिए तो ये पोजीशन चाहिए, ये एडवाइस है। तो ये हुआ बच्चों में और बुजुर्ग लोग में Eustachian tube का डिफरेंसेस। नमस्ते।